आ चुके हैं अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के लेक्चर नंबर थ्री के साथ और इस लेक्चर में हम कवर कर रहे होंगे mouse को। Mouse क्या होता है ये समझेंगे सबसे पहले, फिर इसके कुछ सेटिंग्स होते हैं जो आपको पता होना चाहिए, वो सारे सेटिंग्स स्टेप बाय स्टेप हम कवर कर रहे होंगे। जैसे कि बटन्स का सेटिंग होता है, पॉइंटर्स का सेटिंग होता है, पॉइंटर ऑप्शंस होते हैं जैसे कि cursor को speed देना वगैरह, और व्हीलर को speed देना, जैसे हम व्हीलर के थ्रू ऊपर नीचे जाते हैं, ये speed भी आप कंट्रोल कर सकते हो। ये सारे सेटिंग्स हम स्टेप बाय स्टेप कवर कर रहे होंगे इस लेक्चर में। तो स्टार्ट करते हैं what is mouse से। तो यहाँ पे मैंने एक खूबसूरत सा mouse बनाया है। तो मान लें यहाँ पे हमने सिस्टम बॉक्स रखा है या लैपटॉप रखा है, उस लैपटॉप के साथ हम इसे कनेक्ट करते हैं। अब एट द मोमेंट इसे जैसे कनेक्ट करेंगे तो इसके थ्रू हम यहाँ पे लैपटॉप या कंप्यूटर को कमांड्स दे रहे होते हैं। तो उन कमांड्स को हम इंस्ट्रक्शंस या तो फिर इनपुट्स भी कह सकते हैं। इसलिए हम कहते हैं कि mouse एक इनपुट डिवाइस है जो कंप्यूटर को कमांड देता है या कंप्यूटर के इनसाइड काम करने में हमारा हेल्प करता। नंबर एक। नंबर दो, mouse एक टचेबल डिवाइस है, इसे हम टच कर सकते हैं और इसका एक स्ट्रक्चर होता है। अब टच करते हैं और स्ट्रक्चर होता है, इसलिए हम इसे हार्डवेयर भी कहते हैं। ये एक हार्डवेयर है, तो एक इनपुट हार्डवेयर। अब इस mouse के इनसाइड आपको यहाँ पे एक व्हीलर मिल जाता है, तो स्ट्रक्चर समझ रहे हैं हम। यहाँ पे एक व्हीलर होता है और व्हीलर के इस साइड पे आपको एक बटन मिलता है जिसे हम राइट बटन कहते हैं या right click कहते हैं, और इस साइड पे आपको एक और बटन मिलता है जिसे हम left click कहते हैं या लेफ्ट बटन कहते हैं। तो हम यहाँ पे left click या लेफ्ट बटन, right click या राइट बटन। अब यहाँ पे आपको ऑलमोस्ट यहाँ पे जो नॉर्मल mouse होते हैं उनके इनसाइड यही तीन चीज़ें मिल जाते हैं। बाकी जब फैंसी आप mouse लेते हो तो फैंसी mouse के इनसाइड आपको यहाँ पे भी बटन मिल रहे होते हैं, यहाँ पे भी बटन मिल रहे होते हैं, और यहाँ पे ये व्हीलर रहा और ये रहेगा left click और ये वाला रहेगा right click. अब लेफ्ट और राइट क्यों कहते हैं इसे, क्योंकि ये राइट हैंड के करीब है इसलिए इसे right click कहते हैं, और ये लेफ्ट हैंड के करीब है इसलिए इसे हम left click कह रहे होते हैं। बाकी इन दोनों का काम अलग होता है। इस क्लिक के थ्रू हम सिलेक्शन करते हैं, हम इसके थ्रू सिलेक्शंस कर रहे होते हैं या चीज़ों को ओपन कर रहे होते हैं। इसके थ्रू हम ऑप्शंस इनेबल करते हैं, मेन्यू देख रहे होते हैं, किसी भी चीज़ के हवाले से आपको मेन्यू देखनी है, ऑप्शंस देखने हैं तो आप यूज़ कर सकते हो ये वाला क्लिक जिसे हम right click कह सकते हैं या राइट बटन कह सकते हैं। तो एक दफ़ा यहाँ पे व्हीलर को समझते हैं। व्हीलर तो अभी आपने देखा ये जो ऊपर नीचे मैं जा रहा हूँ ये व्हीलर के थ्रू, और इसके सेटिंग्स भी आपको अभी पढ़ाए जाएंगे कि आप इन व्हीलर के जो मोमेंट है या बिहेवियर है इसे कैसे कंट्रोल कर सकते हो। फिलहाल ये जो व्हीलर है इसके इनसाइड आपको एक बटन भी मिलता है। तो अगर ये व्हीलर जो यहाँ पे आपको दिख रहा है, ये व्हीलर अगर आप प्रेस करते हो तो आपको फील हो जाएगा कि हाँ इसके इनसाइड एक बटन भी मौजूद है, कोई फैंसी वगैरह नहीं। यहाँ पे जो नॉर्मल जो नॉर्मल mouse होते हैं उसके इनसाइड भी ये बटन होती है। अब इस बटन का काम क्या है, तो मैं सबसे पहले यहाँ पे ब्राउजर की तरफ आपको लेके जाता हूँ। तो मैं यहाँ पे ब्राउजर को ओपन करूंगा। जैसे मैं आ चुका यहाँ पे ब्राउजर की तरफ और यहाँ पे मैंने NaseebCodeStudio सर्च कर ली। सर्च करने के बाद यहाँ पे ये लिंक मुझे नेक्स्ट टाइम में ओपन करना है। वैसे क्लिक करूंगा तो ये सेम टाइप के इनसाइड ओपन हो रहा होता है, पर इसे मुझे नेक्स्ट टाइम में ओपन करना है तो हम mouse का जो व्हीलर है उसके थ्रू इस पर क्लिक कर सकते हैं। वैसे आप right click करोगे फिर open link in a new tab यहाँ पे भी कर सकते हो, पर यहाँ पे दो Clicks आपको करने होते हैं, right click फिर open link in a new tab. पर आप यहाँ पे इसे शॉर्ट बना लो, mouse का जो व्हीलर है उसके थ्रू इसे प्रेस कर लो, उसके थ्रू आप क्लिक कर लो इस पर, देख लो ये जो लिंक है नेक्स्ट टाइम में ऑटोमेटिक ओपन हो जाती है।
आप यहाँ पे फिर क्लिक कर लो तो ये भी नेक्स्ट स्टेप में ओपन हो जाती है। आप यहाँ पे फिर क्लिक कर लो तो ये नेक्स्ट स्टेप में ओपन हो जाती है। अब नेक्स्ट स्टेप में इन चीज़ों को ओपन करने के लिए हम क्या यूज़ कर रहे हैं, व्हीलर को। व्हीलर के इनसाइड एक क्लिक होता है, उस क्लिक के थ्रू जिस लिंक पे भी आप क्लिक करोगे तो वो लिंक ऑटोमेटिक नेक्स्ट स्टेप में और एक फ्रेश स्टेप में ओपन हो जाता है। ये समझ आ चुका होगा कि व्हीलर के थ्रू हम इस तरह ऊपर नीचे स्क्रॉलिंग कर सकते हैं और व्हीलर के इनसाइड अगर आपको बटन मिलता है उस बटन का काम क्या है, नेक्स्ट स्टेप में ओपन करना, जो भी लिंक आपके सामने आ जाता है। अब इसके अलावा left click होता है और right click होता है। left click और right click यहाँ पे समझते हैं तो मैं डेस्कटॉप पे आ चुका हूँ। हम यहाँ पे left click के थ्रू इस तरह सिलेक्शन करते हैं या left click जब double click करेंगे तो इस तरह चीज़ें ओपन हो जाते हैं हमारे सामने। जैसे यहाँ पे ये माई कंप्यूटर ओपन हो गया, दिस पीसी ओपन हो गया। यहाँ पे ये डिस्क ओपन करना है तो double click करूंगा, ये डिस्क ओपन हो जाएगा। इस तरह left click के थ्रू हम यहाँ पे चीज़ों को सिलेक्ट करते हैं या तो फिर चीज़ों को ओपन करते हैं double click करके। right click के थ्रू हम मेन्यू ओपन करते हैं। इसके रिलेटेड जितने भी ऑप्शंस हैं वो देखने के लिए right click कर लो। इसके रिलेटेड जितने भी ऑप्शंस है right click, इसके रिलेटेड जितने भी ऑप्शंस होते हैं right click कर लो, वो आपके सामने आ जाएंगे। तो आप इस तरह left click के थ्रू सिलेक्शन कर सकते हो, right click के थ्रू आप मेन्यू को इनेबल कर सकते हो। अब इसके सेटिंग्स होते हैं, ये जो mouse है इसके सेटिंग्स होते हैं। सेटिंग कहाँ पे होंगे, कंट्रोल पैनल। कंट्रोल पैनल एक इनबिल्ट फीचर है, हर कंप्यूटर के इनसाइड होता है। अगर आप विंडो यूज़ करते हो तो ये रहा कंट्रोल पैनल, नहीं मिल रहा तो right click कर ले, पर्सनलाइज की तरफ चले जाए और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा थीम्स का, और इसमें ऑप्शन आपको मिलेगा नीचे या तो इस साइड पे आपको ऑप्शन मिल रहा होगा डेस्कटॉप आइकन सेटिंग्स का, तो यहाँ से इनेबल कर लो। तो मैंने यहाँ पे ये चेक लगाया है, अगर मैं चेक हटा लूँ तो और अप्लाई पे क्लिक कर लो, ये आइकन चला जाएगा। चेक वापस लगा लो, अप्लाई पे क्लिक कर लो तो ये वापस आ जाएगा। ये पहला तरीका था कंट्रोल पैनल को इनेबल करने का। दूसरा, विंडो बटन पे क्लिक करके यहाँ पे आप सर्च कर सकते हो कंट्रोल पैनल आ जाएगा सामने, क्लिक कर लो, कंट्रोल पैनल आप इनेबल कर सकते हो और ओपन कर सकते हो। तो यहाँ पे कंट्रोल पैनल एक दफ़ा फिर ओपन हो जाएगा। अब नेक्स्ट और लास्ट, आप विंडो प्लस आर, विंडो की पकड़ के रखो, आपके कीबोर्ड में विंडो की होती है वो पकड़ के रखो और आर उसके साथ प्रेस कर लो, तो आपके सामने यहाँ पे ये छोटा सा डायलॉग बॉक्स और रन कमांड आ जाएगा। यहाँ पे भी आप टाइप कर सकते हो, जैसे मुझे टाइप करना है यहाँ पे कंट्रोल पैनल, तो ये रहा कंट्रोल पैनल, एंटर करूंगा, कंट्रोल पैनल एक दफ़ा फिर ओपन हो जाएगा। तो कंट्रोल पैनल ओपन करना आपको आ चुका होगा। बाकी आपको अगर व्यू इस तरह नहीं मिल रहा तो ये ऊपर आपको कुछ ऑप्शन दिख रहे होंगे, आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर लें। यहाँ से आप अपने हिसाब से इन ऑप्शंस को कैटेगराइज कर सकते हो, जैसे आप इन ऑप्शंस को देखना चाहो आप अपने हिसाब से इन्हें रख लो। फिलहाल मैं लार्ज आइकन सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल रहा होगा mouse सेटिंग, आप इस पर क्लिक कर ले। जैसे क्लिक करोगे तो आपकी मेन्यू आ जाएगी, mouse की मेन्यू आ जाएगी। अब इस मेन्यू के इनसाइड ढेर सारे ऑप्शन है, हम स्टेप बाय स्टेप इन ऑप्शंस को समझ रहे होंगे। दूसरी विंडो मैंने क्लोज कर ली। सबसे पहला यहाँ पे ये ऊपर टॉप पे जितने भी चीजें आ रहे हैं इन सबको हम टैब्स कहते हैं। ये होगा बटन टैब्स, ये होगा पॉइंटर टैब्स और ये होगा पॉइंटर ऑप्शंस और व्हीलर टैब और हार्डवेयर टैब। इस वक्त हम बटन वाले टैब पे हैं और इसके इनसाइड आपको यहाँ पे तीन ऑप्शंस टोटल मिल रहे होंगे। पहला है बटन कॉन्फ़िगरेशन, दूसरा है double click speed और तीसरा है क्लिक लॉक। अब पहला जो ऑप्शन है इसका काम क्या है यहाँ पे गौर कर ले आप। यहाँ पे इस वक्त हमें बताया जा रहा जो left click का काम है वो सिलेक्शन होगी। left click के थ्रू आप चीजों को ओपन करते हो। अगर हम यहाँ पे ये चेक लगा लें, क्या हुआ, left click जो था वो आ गया इस साइड पे और right click इस साइड पे।
इसका मतलब यहाँ पे इन दोनों ने अपने जो फीचर्स होते हैं या अपना जो काम है वो स्वैप कर लिया। अब इस वक्त जो left click सिलेक्शन कर रहा था और left click जो यहाँ पे चीज़ों को ओपन कर रहा था वो काम अब ले चुका है कौन, right click. अब right click के थ्रू मैं सेम काम, जैसे यहाँ पे right click के थ्रू मैं सिलेक्शन कर रहा हूँ, ये right click के थ्रू मैं सिलेक्शन कर रहा हूँ और left click के थ्रू मैं यहाँ पे ऑप्शन इनेबल कर रहा हूँ। तो यहाँ पे काम उल्टा करने लगा, mouse बिल्कुल उल्टा काम करने लगा। तो अगर आपका mouse कुछ इस तरह से बिहेव कर रहा है, left click का काम right click कर रहा है, right click का काम लेफ्ट कर रहा है, तो ये ऑप्शन इनेबल और डिसेबल कर सकते हो। अगर आपको ये ठीक से समझ आता है कि हाँ मुझे ये पसंद है, left click के थ्रू ऑप्शन इनेबल हो, right click के थ्रू सिलेक्शन हो, तो आप इसे इनेबल कर लो। फिलहाल मेरे आदत यहाँ पे डिफॉल्ट वन है कि left click के थ्रू मैं सिलेक्शन करता हूँ और चीज़ों को ओपन करता हूँ, right click के थ्रू ऑप्शन इनेबल करता हूँ। तो आप यहाँ से ये सेटिंग इनेबल कर सकते हो, जैसे मैं यहाँ पे इनेबल और डिसेबल कर सकता हूँ इसे। नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे double click. Double click का जो Speed है, जैसे हम यहाँ पे चीज़ों को ओपन करने के लिए double click कर सकते हैं। यहाँ पे double click के बीच में अगर आप अब एक क्लिक आपने कर लिया, दूसरा क्लिक करते वक्त आप थोड़े से रुक गए तो ये चीज़ ओपन नहीं होती, या जो भी आपके पास फाइल वगैरह होगा वो ओपन नहीं होगा। आप यहाँ से इसे फास्ट बना सकते हो। अगर मैं फास्ट बनाऊंगा तो इसका मतलब आप जब तक फास्ट तरीके से या जल्दी से double click नहीं करोगे तब तक आप चीज़ों को ओपन नहीं कर सकते। तो मैं अगर थोड़ा सा भी यहाँ पे रुक जाऊँगा तो ये ओपन नहीं हो रहा, देख लो दो क्लिक मैं अब भी कर रहा हूँ पर रुक रहा हूँ दरमियान में, तो ये ओपन नहीं हो रहा जब तक मैं तेज़ी से double click ना कर लूँ। तो इसे मैं स्लो डाउन भी कर सकता हूँ, यहाँ पे हम स्लो कर सकते हैं, इसे अप्लाई पे क्लिक कर लो। अब अगर मैं एक क्लिक करूँगा, दूसरे क्लिक को थोड़ा सा टाइम दूंगा तब भी ये ओपन हो रहा है। दोनों Clicks के बीच में मैंने यहाँ पे गैप दिया तब भी ओपन हो रहा है। और double click को आप स्लो कर सकते हो और यहाँ से फास्ट कर सकते हो। अगर आप स्लो रखते हो तो आप फास्ट भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो, अगर आप फास्ट रखते हो तो स्लो यूज़ नहीं कर सकते। जैसे हम अप्लाई पे क्लिक करेंगे, मैंने यहाँ पे स्लो रखा है, double click जल्दी से कर रहा हूँ तब भी ओपन हो रहा है, और दोनों Clicks के बीच में यहाँ पे थोड़ा सा गैप दे रहा हूँ तब भी ये ओपन होगा। ये समझ आ चुका होगा। और बढ़ते ही यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ आ रहा है टर्न ऑन click lock. आप click lock का मतलब क्या है, और इसे मैं यहाँ पे नॉर्मल करता हूँ सबसे पहले। अब टर्न ऑन click lock का मतलब क्या है, तो अगर आप यहाँ पे किसी भी विंडो को कुछ देर तक इस तरह पकड़ के रखते हो और वो अगर आपके cursor के साथ चिपक जाता है, आपके पॉइंटर के साथ चिपक जाता है, जैसे मैं यहाँ पे चेक लगा लूँ, अप्लाई पे क्लिक करूँगा और इसे कुछ देर तक यहाँ पे पकड़ के रखूँगा और फिर छोड़ दूंगा। यहाँ पे मैंने क्लिक छोड़ दिया। अब क्लिक को छोड़ने के बाद भी ये मेरे cursor के साथ यहाँ पे चिपका हुआ है, पॉइंटर के साथ चिपका हुआ है। वजह क्योंकि ये ऑप्शन यहाँ पे चीज़ों को आपके cursor के साथ कुछ देर तक पकड़ने के बाद चिपका देता है। तो इसके settings भी होते हैं, आप यहाँ पे क्लिक कर लो। आप चाहो कुछ देर तक अगर मैं पकड़ के रखूँ किसी भी चीज़ को तो वो चिपक जाए, देख लो ये चिपक गया। और आप चाहते हो नहीं कुछ ज़्यादा टाइम तक अगर मैं किसी चीज़ को पकड़ के रखूँ तो वो चिपक जाए, ओके पे क्लिक कर लो। अब यहाँ पे settings का इजाफा हो चुका होगा, ज़्यादा देर तक अगर आप इसे पकड़ के रखोगे तब ये चिपक जाएगा। तो आप अपने हिसाब से इसे सेट कर लो। तो अगर आपको ये ऑप्शन पसंद है तो आप इसे यूज़ कर लो। और इस ऑप्शन के साथ देख लो, अगर मैं ये स्क्रॉलिंग इसे स्लो डाउन या फास्ट डाउन इसे मैं कुछ देर तक पकड़ के रखूँगा तो देख लो ये भी चिपक गया cursor के साथ। इसी तरह जो स्क्रॉल बार होता है, जैसे ये वाला स्क्रॉल बार है, इसे मैं अगर ऊपर नीचे की तरफ जाता हूँ, ये भी यहाँ पे चिपक गया, मेरे cursor के साथ ये भी चिपक गया, मैंने क्लिक छोड़ा है तब भी ये चिपका हुआ है। तो अगर आप इन चीज़ों से बचना चाहते हो तो ये ऑप्शन यहाँ पे डिसेबल कर लो, अगर पसंद आ रहा है ये ऑप्शन तो इनेबल कर लो। तो ये थे आपके तीन ऑप्शंस फर्स्ट स्टेप के, और हम यहाँ पे ये फर्स्ट स्टेप के तीन ऑप्शन समझ चुके हैं। यहाँ पे Clicks को स्वैप करना, left click को right click बनाना, right click को left click बनाना, दोनों Clicks का काम एक दूसरे को दे देना, तो ये काम आप यहाँ पे कर सकते हो। दूसरा double click का Speed यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो, और तीसरा click lock विंडो के साथ आप यहाँ पे cursor को चिपकाना चाहते हो, wheeler के साथ cursor को चिपकाना चाहते हो, तो वो काम आप इसके थ्रू। अब आगे जाते हैं, यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप आ रहा है पॉइंटर्स का। तो ये जो पॉइंटर आपको दिख रहा होगा, जो मैं यहाँ वहाँ मूव करता हूँ, इसे आप यहाँ से चेंज कर सकते हो, साइज नहीं दे सकते। साइज देने के लिए आपको right click करना होगा, पर्सनलाइज की तरफ जाना होगा। तो ये right click के ऑप्शन हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर कर रहे होंगे। फिलहाल यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए वो हम समझ लेते हैं। डिफरेंट टाइप के आपको यहाँ पे पॉइंटर्स मिल रहे होंगे, तो जो भी पॉइंटर आपको यहाँ पे पसंद आता है क्लिक कर लो और अप्लाई पे क्लिक कर लो तो पॉइंटर चेंज हो जाता है। जो भी पॉइंटर आपको यहाँ पे पसंद आता है तो क्लिक कर लो, क्लिक करने के बाद अप्लाई पे क्लिक कर लो तो पॉइंटर चेंज हो जाएगा। तो इवन यहाँ पे देख लो एक ट्रांसपेरेंट पॉइंटर मुझे मिल चुका है। ट्रांसपेरेंट पॉइंटर आपको चाहिए होगा तो आप यहाँ पे ये वाला पॉइंटर चूज कर सकते हो, विंडोज इन्वर्टेड सिस्टम स्कीम। तो बाकी भी पॉइंटर्स है, आप सबको चेकआउट कर लो। जो भी पॉइंटर आपको पसंद आ जाता है उस पॉइंटर के साथ आप अप्लाई पे क्लिक कर ले, वो पॉइंटर आपको मिल जाएगा। बाकी ये इसका बिहेवियर होगा, तो डिफरेंट स्टेजेस पे ये अपना शक्ल कुछ इस तरह से कर रहा होगा। जैसे कि किसी चीज़ को मूव कर रहे हो तो ये पॉइंटर इस तरह चेंज होगा, अगर किसी चीज़ को यहाँ पे डायगनली रिसाइज कर रहे हो तो कुछ इस तरह से, तो अगर वर्टिकली रिसाइज कर रहे हो तो कुछ इस तरह से, अगर कोई चीज़ अनअवेलेबल होगा तो आपको ये cursor कुछ इस तरह से खुद का स्ट्रक्चर दे रहा होता है। तो ये इसके डिफरेंट स्टेजेस पे डिफरेंट बिहेवियर है, ये आपको एक साथ तो नहीं मिलेगा। अगर आप यहाँ वहाँ कहीं पे क्लिक कर रहे हो तो आपको ये cursor कुछ इस तरह से बिहेवियर दे रहे होंगे। नेक्स्ट स्टेप आ रहा है यहाँ पे पॉइंटर ऑप्शंस का, इसे समझते हैं। तो इसके इनसाइड आपको यहाँ पे चार और ऑलमोस्ट पाँच ऑप्शंस मिल जाते हैं। इन पांच ऑप्शंस को हम देख रहे होंगे। सबसे पहला ऑप्शन है यहाँ पे मोशन। मोशन मतलब यहाँ वहाँ cursor को मूव करना। जैसे मैं यहाँ वहाँ cursor को मूव कर रहा हूँ तो ये फास्ट तरीके, नॉर्मल तरीके से मूव हो रहा है, फास्ट भी नहीं, तो हम इसे फास्ट बना सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे फास्ट कर लूँ तो आप देख लो cursor कितने तेज़ी से यहाँ वहाँ मूव हो रहा है। तो हमने यहाँ पे इसको Speed दे दी। अगर आप लैपटॉप यूज़ कर रहे हो तो मान लो लैपटॉप के साइड आपको यहाँ पे वो touchpad मिल जाता है और आप फिंगर के थ्रू यहाँ वहाँ cursor को मूव करते हो और बहुत ही स्लो तरीके से cursor यहाँ पे आ जाता है, बहुत ही स्लो तरीके से cursor यहाँ वहाँ मूव हो रहा है, तो आप यहाँ पे इसको Speed दे दें, तेज़ी से फिर cursor यहाँ वहाँ आपका मूव हो रहा होगा। इसी तरह हम इसे स्लो भी कर सकते हैं। स्लो करूँगा तो ये cursor का मूवमेंट है, देख लो कितना स्लो होगा और एक जगह से दूसरे जगह जाने में मुझे बहुत टाइम लगेगा। तो मैं फिलहाल यहाँ पे इसे नॉर्मल रख रहा हूँ और वापस अप्लाई पे क्लिक कर रहे होंगे। अच्छा, नेक्स्ट ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे स्नैप टू। स्नैप टू का मतलब क्या होगा, automatically move pointer to the default button in a dialog box. जो डिफॉल्ट बटन होता है, जैसे डिफॉल्ट बटन यहाँ पे ओके है, कुछ विंडोज़ में डिफ़ॉल्ट बटन फॉर्मेट का होता है, कहीं पे डिलीट का होता है, कहीं पे सबमिट का होता है, अप्लाई का होता है वगैरह। तो फिलहाल हमें यहाँ पे एक्टिव बटन और डिफ़ॉल्ट बटन ओके मिल रहा है। तो यहाँ पे मैं एक दफ़ा फिर कंट्रोल पैनल को इनेबल करता हूँ और ये चीज़ आपको समझाता हूँ इसका काम क्या है। हम mouse पॉइंटर्स को मैं यहाँ पे एक दफ़ा कैंसिल कर लेता हूँ और मैं यहाँ पे mouse के जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करूँगा। क्लिक करने के बाद cursor पे गौर कर ले, वहीं पे cursor पड़ा है, ऑटोमेटिक यहाँ पे ओके पे जंप नहीं किया। तो आप पॉइंटर्स ऑप्शंस पे क्लिक कर ले और यहाँ से ऑप्शन इनेबल कर ले। अब जैसे मैंने ये ऑप्शन इनेबल कर लिया, अप्लाई पे क्लिक करूँगा, ओके पे क्लिक करूँगा। अब देख लो mouse पे मैं क्लिक करता हूँ वापस तो cursor ऑटोमेटिक यहाँ पे ओके और डिफॉल्ट बटन जो ओके है उस पर जंप कर चुका है। तो ये कभी कभी खतरनाक हो सकता है। जैसे मान लें आप किसी चीज़ को ट्राई कर रहे हो और इसके इनसाइड यहाँ पे फॉर्मेट का बटन है, आपने किसी बटन पे क्लिक कर लिया और उसमें आपका डेटा पड़ा है, वो ऑटोमेटिक आपका cursor मूव हुआ फॉर्मेट बटन पे, तो आपने गलती से भी अगर क्लिक कर लिया तो आपका डेटा चला जाएगा। तो कभी कभी ये खतरनाक हो सकता है, पर अगर आपके लिए हेल्पफुल है तो आप सिंपल पॉइंटर्स पे जाके ये ऑप्शन इनेबल कर ले, तो जो भी डायलॉग बॉक्स के इनसाइड जो डिफॉल्ट बटन होगा उसके ऊपर आपका cursor ऑटोमेटिक जंप कर रहा होगा। अब नेक्स्ट mouse के इनसाइड जो पॉइंटर ऑप्शन है उसके इनसाइड आपको नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे मिल रहा होगा जिसका नाम यहाँ पे डिस्प्ले पॉइंटर trails. तो आप अपने cursor को इसके थ्रू क्रिश बना सकते हो। क्रिश मतलब ये देख लो, तो cursor के बिहाइंड यहाँ पे मल्टीपल cursor मजीद आ रहे हैं। तो आप चाहते हो ये वाला इफेक्ट, तो सिंपल आप यहाँ पे ये इनेबल कर लो, डिसेबल कर सकते हो, इनेबल कर सकते हो। बाकी इसके यहाँ पे जो ऑप्शन है उसे आप यहाँ पे लॉन्ग और शॉर्ट कर सकते हो। मतलब अब लॉन्ग और शॉर्ट का मतलब क्या होगा यहाँ पे, तो शॉर्ट मतलब यहाँ पे जो cursor है उसके बिहाइंड अभी भी वो बाकी पॉइंटर्स आ रहे हैं, पर वो कम गैप में आ रहा है, बहुत ही कम गैप में आ रहा है, वो अपने जो गैप है वो कम कर रहा है। पर अगर आप इसे आगे बढ़ाते हो तो आप देख लो इन्होंने अपना जो गैप है वो ज़्यादा कर लिया। तो आप यहाँ पे इनका जो गैप है वो कम कर सकते हो, इनका जो गैप है वो ज़्यादा कर सकते हो। फिलहाल मैं इसे डिसेबल करता हूँ। नेक्स्ट आ रहा है हाइड पॉइंटर वाइल टाइपिंग। जब आप टाइपिंग करते हो अगर cursor गायब नहीं होता, आपके सामने रहता है, मान लो आप यहाँ से ये टेक्स्ट देख के टाइप कर रहे हो तो ज़ाहिर बात ये डिस्टर्ब करता है। तो आप चाहते हो कि जब मैं टाइपिंग स्टार्ट कर लूँ तो ये cursor गायब हो जाए, हाइड हो जाए, तो ये चेक लगा लो। अगर हाइड नहीं हो रहा तब ये चेक लगा लो। और नेक्स्ट आ रहा है अगर cursor हाइड हो जाता है उसके बाद आपको cursor का लोकेशन देखना है तो फिर आप ये वाला चेक लगा सकते हो। शायद ही ये आपका काम का होगा। कंट्रोल के थ्रू कौन देखेगा, cursor को आप मूव करोगे mouse के थ्रू, आप mouse को मूव करोगे तो cursor आपको दिख जाएगा, शायद ही आपको इसकी ज़रूरत पड़े। पर फिर भी अगर आप यहाँ पे इनेबल करते हो और cursor हाइड हो जाता है, कंट्रोल की प्रेस कर लो अपने कीबोर्ड से, cursor आपको अपना लोकेशन दे देगा कुछ इस तरह से सर्कल्स के थ्रू। तो ये थे आपके पॉइंटर्स का ऑप्शन। पहला ऑप्शन था यहाँ पे मोशन स्पीड कंट्रोल कर सकते हो, दूसरा ऑप्शन था यहाँ पे स्नैप टू, जो डायलॉग बॉक्स के इनसाइड डिफॉल्ट बटन होगा उस पर आप जंप करवा सकते हो cursor को। और नेक्स्ट आ रहा है अगर आप यहाँ पे cursor को क्रिश बनाना चाहते हो तो ये ऑप्शन, और नेक्स्ट और लास्ट के दो ऑप्शंस टेक्स्ट टाइपिंग के लिए होते हैं। तो अगर टाइपिंग के वक्त cursor हाइड नहीं हो रहा तो ये चेक लगा लो, और अगर हाइड हो जाता है उसके बाद आपको cursor का लोकेशन देखना है तो ये चेक लगा के कंट्रोल की प्रेस कर लो तो आपको cursor का लोकेशन दिख जाएगा। नेक्स्ट और लास्ट स्टेप यहाँ पे आ रहा है। लास्ट स्टेप क्यों कह रहा हूँ, बाकी हार्डवेयर है, हार्डवेयर की इनसाइड ऐसे कुछ खास नहीं है हमारे लिए, और व्हीलर की इनसाइड यहाँ पे खास है। तो यहाँ पे one screen at a time की बात हो रही है। वन स्क्रीन मतलब जब आप स्क्रोलिंग करोगे, स्क्रोलिंग जैसे हम यहाँ पे स्क्रॉल करते हैं तो स्क्रॉल के वक्त ये देख लो कितने तेज़ी से ये एक स्क्रीन, स्क्रीन मतलब जितनी चीज़ें मुझे दिख रही है ये सारे स्क्रॉल्स होंगे नीचे की तरफ, ये सारे एक साथ स्क्रॉल होंगे। तो आप इस टाइप के अगर स्क्रोलिंग नहीं चाहते तो ये ऑप्शन आप चेक कर लो, ये फर्स्ट ऑप्शन चेक कर लो।
The following number of lines at a time. अगर मैंने यहाँ पे एक लिखा है तो इसका मतलब स्क्रॉल करते वक्त एक ही लाइन ऊपर नीचे स्क्रॉल होगा। तो हम यहाँ पे एक दफ़ा अप्लाई पे क्लिक करना चाहेंगे, उसके बाद ये काम करेगा। तो देख लो एक ही लाइन ऊपर और नीचे की तरफ ये स्क्रॉल कर रहा है। अगर हम यहाँ पे इसे बढ़ा ले तो इन बटन से आप इसे बढ़ा सकते हो और यहाँ पे नंबर भी टाइप कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे इसे कर लिया ट्वेंटी लाइन्स पर स्क्रोलिंग। तो अगर हम यहाँ पे इस वक्त स्क्रोलिंग करेंगे तो 20 लाइन एक साथ यहाँ पे स्क्रॉल हो रहे होंगे। तो आप यहाँ पे स्क्रोलिंग को कंट्रोल कर सकते हो और ये होगा horizontal scrolling. Horizontal scrolling शायद ही किसी mouse के इनसाइड होगा। फिलहाल मेरे mouse के इनसाइड यहाँ पे सिर्फ vertical scrolling है, horizontal scrolling नहीं। शायद ही किसी mouse के इनसाइड आपको horizontal scrolling मिलता हो या तो कोई ऑप्शन हो उसके थ्रू आप यहाँ पे स्क्रोलिंग को स्विच कर सकते हो। पर horizontal scrolling के लिए ये ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हो। आप चाहते हो horizontal scrolling में Speed बढ़ाना है, कम करना है तो ये ऑप्शन, vertical scrolling में Speed बढ़ाना है, कम करना है तो ये option. One screen at a time का मतलब था कि जो चीज़ें दिख रहे हैं वो पूरा स्क्रॉल हो जाए। और यहाँ पे नंबर ऑफ लाइन की बात हो रही है तो 20 मैंने लिखा है। 20 का मतलब जो स्क्रोलिंग मैं करूँगा ऊपर और नीचे, इससे सिर्फ और सिर्फ 20 लाइन ऊपर जाएंगे या 20 लाइन नीचे जाएंगे। बाकी मैं यहाँ पे फिलहाल इसे रख लेता हूँ 3, तो 3 मतलब 3 लाइन पर स्क्रोलिंग। तो हम यहाँ पे एक दफ़ा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे 3 लाइन स्क्रॉल हो रहे होंगे कुछ इस तरह से। बाकी यहाँ पे कंट्रोल पैनल के इनसाइड अगर हम mouse पे वापस क्लिक करते हैं और यहाँ पे हार्डवेयर पे क्लिक करेंगे तो हार्डवेयर में आपको कुछ चीज़ें बताए जाते हैं, जैसे कि, अ, यहाँ पे नेम ऑफ डिवाइस क्या है जो भी आप यूज़ कर रहे हो। तो मेरे पास यहाँ पे touchpad भी है और mouse भी है दोनों, क्योंकि मैं यहाँ पे लैपटॉप यूज़ कर रहा हूँ। और नेक्स्ट हमारे पास आ रहा है यहाँ पे डिवाइस की प्रॉपर्टीज़ के मैन्युफैक्चर कहाँ पे किया गया है। तो ई लेन यहाँ पे, अ, touchpad की बात हो रही है। प्लग कहाँ पे है, तो ये उसका पोर्ट है जहाँ पे भी ये touchpad प्लग्ड है। पी एस टू इस पोर्ट को नाम दिया गया है। और नेक्स्ट डिवाइस का स्टेटस क्या है, क्या काम कर रहा है ठीक से या नहीं, तो वर्किंग प्रॉपरली। और नेक्स्ट आप प्रॉपर्टीज़ पे क्लिक करके इसके ड्राइवर्स वगैरह चीज़ों के हवाले से मज़ीद डिटेल में पढ़ सकते हो। तो ये थी यहाँ पे mouse के settings और mouse. उम्मीद करता हूँ ये लेक्चर समझ आ चुका होगा और पसंद आ चुका होगा। मेहनत लगती है तो इस मेहनत के लिए लाइक और कमेंट तो बनता है, तो एक कमेंट और लाइक ज़रूर किया करो। मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में जिसमें हम right click के जो ऑप्शंस होंगे इसको एक्सप्लोर कर रहे होंगे स्टेप बाय स्टेप।